ये आपके Gmail ID में स्याधिक नम्र विरिफाई हो चुका है जैसी के Pranx देखरें मेरे Gmail ID में दो नम्र विरिफाई है और एक नम्र को मैं डिलीट करना चाहता हूँ मैं अपने Gmail ID में दो नम्र नहीं रखना चाहता हूँ तो प्रेंच यदि आप भी आपके Gmail ID में भी यही option हो रहा है कि Gmail ID में दो नमर हो गया और आप एक नमर को हटाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि कैसे आप अपने Gmail ID से verified नमर को remove कर सकते हैं तो प्रेंच वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर देजिएगा चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेश कर देजिएगा ताकि आने वाली वीडियो को नाटिफिकेशन आपको मिलती रहे चलिए इसके लिए मैं यहां से home screen पे आ जाता हूँ और मैं आपको step by step बताता हूँ इसके लिए आपको अपने mobile के Chrome ब्राजर को open कर देना है Chrome ब्राजर को open करने के बाद आपको यहां पर कोहने में 3 . देखेगा आपको 3 . वाले option पर किलिक करना है three dot वाले option पे click करने के बाद friends आपको यहाँ पे दिखेगा setting वाला option तो आपको setting वाले option पे click कर देने setting वाले option पे click करने के बाद friends आपका यहाँ पे gmail id दिख रहे हैं तो आपको यहाँ से gmail id पे click करने है Gmail ID पर click करने के बाद PRENTS आपको यहाँ पर दीकेगा minus your Google account तो आपको minus your Google account वाले option पर click कर देना है cookie बाद PRENTUS आपको यहाँ पर पहला जो option हाँ log homem और जो दूसरा option है प्रेशनल info का को तो इहाँ पर सबसे पहले हमको u witch email सेलेक्ट कर लेना जिस email ID का आप नमबर रिमूब करना चाहते हैं तो फ्रेंट चलिए मैं यहाँ पर दूसरा Gmail का नमबर रिमूब करना चाहता हूं तो इसके लिए आपको यहाँ पर जो आयरो वाला ओप्षन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद जो भी Gmail ID का आप नमबर रिमूब करना चाहते हैं जिसमें एक से ज़्यादा नमबर हो चुका है उस Gmail ID का आप स्लेक्ट कर लिजे तो मैं यहाँ यह दूसरा Gmail ID को स्लेक्ट कर लेता हूं इसके बाद आपको यहाँ पर प्रेशनल इंपो वाले ओप्षन पर क्लिक करना है प्रेशनल इंपो वाले ओप्षन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आने के बाद प्रेशन देख सकते हैं यहाँ पर बेसिक इंपो का ओप्षन है और आपको नीचे की तरफ scroll करना है नीचे की तरफ scroll करने के बाद आपका जो भी नाम है यहां पर आ जाएगा और आप change करना चाहते हैं इस आयरो वाले option पर क्लिक करके change कर सकते हैं इसके बाद नीचे आपको प्रेंच आपको यहां पर दिखाएगा date of birth yeah इसके बाद प्रेंच नीचे और इस ला करने आपको यहां पर चिमेल डिखा देगा और इसमें दो नम्मर verified है तो आप किस नम्मर को आप delete करना चाहते हैं रिमूब करना चाहते हैं उस नम्मर को आप यहां से arrow वाले option पर click करेंगे तो यहां दोनों ही नम्मर पर arrow का option है तो चलिए मैं इस नीचे वाले नम्मर को यहां से remove करना चाहता हूँ तो इस arrow वाले option पर यहां से click करूंगा arrow वाले option पर click करने के बाद प्रेंट्स आपको यहां पर देखिए एक option दिख रहा है delete का तो आपको इस delete वाले option पर click करना है delete वाले option पर click करने के बाद प्रेंट्स देखिए यहां पर दिखा रहा है remove number का तो आपको यहां से remove बाले option number पे click करना है remove बाले number पे click करने के बाद प्रेंच आपका जो number है यहां पे successfully यहां पे देखे phone number removed का option आ चुका है तो आपका phone number removed हो चुका है तो इस तरह से प्रेंच आप अपने Gmail के number को easily से remove कर सकते हैं चलिए अब हम आपको back होके दिखा देते हैं तो मेरा एक ही number वहां पे show करेगा तो देखे प्रेंच अब जो मेरा number है यहां पे एक ही number verify हो रहा है तो आप एक बार और आपको back करके दिखा देता हूँ तो देखे यहां पे पहले दो number show कर रहा था अब यहां पे एक ही number show कर रहा है तो प्रेंच उम्मीद यह वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और आप इजली से समझ गया हो